हेलो बच्चों, क्या हालचाल? बढ़िया सब? चलो जी, हम भी बढ़िया। आज क्या डिस्कस करने वाले हैं सर? तो साहब कोर्स तो सबका हो गया होगा लगभग, अकाउंट्स कंप्लीट शानदार तरीके से, बाकी भी लगभग सब कोर्सेज पूरे हो गए। अब बात करते हैं रिवीजन की। अकाउंट्स पहले जो थी और अब जो है, जमीन आसमान का फर्क है भाई, जमीन आसमान का। पहले क्या इतनी सी अकाउंट्स थी, छोटी सी, उसमें भी आधे चैप्टर तो मेरे को पहले से आते थे। अब क्या हुआ, अकाउंट्स को सबसे विकराल बना दिया, इतना सारा कोर्स समझ में नहीं आ रहा कैसे कंप्लीट करें। गुरुजी ने तो तीन तीन चार चार पांच पांच कॉपियां भरवा दी अकाउंट्स की, कैसे उसको कवर करें, कवर करने के बाद उसको कैसे रिवाइज करें। तो आज हम 10 मिनट अकाउंट्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं सर, अकाउंट्स का टॉपिक हम कैसे कंप्लीट करें। तो पहली बात तो ये कि सर अकाउंट्स में अब मोस्टली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स कर दिए, ठीक है। चैप्टर्स हैं, चैप्टर्स बहुत कम है, लेकिन आप मान के चलो चैप्टर्स का वेटेज आज भी, आज भी 70 में से, मैं 30 एमसीक्यू छोड़ रहा हूं, 70 में से कम से कम 50 टू 55 मार्क्स के प्रैक्टिकल चैप्टर्स आएंगे जो मॉड्यूल नंबर 3 है, ठीक है जी। सर कैसे करें, क्योंकि हमारे गुरुजी ने तो हमें पता नहीं क्या क्या करा दिया, वो मॉड्यूल पूरी करवा दी, फिर आरटीपी के क्वेश्चंस करा रहे हैं, एमटीपीज के क्वेश्चन करा रहे हैं, पिछले 10 साल के आरटीपीज करा रहे हैं, यहां से क्वेश्चन मिला, वहां से क्वेश्चन मिला, सब करा दिया सर। अब इतना सारा करा दिया, समझ में भी आ गया, एग्जाम टाइम तक क्या याद रखें। तो बॉस मैं आपको एक बहुत ही सीरियस स्ट्रेटेजी बताने वाला हूं और ये हमें फॉलो करनी है, बहुत ही सम-, समझदारी से बता रहा हूं, ठीक है। इसको अगर हम फॉलो कर लेते हैं तो मेरे 100 में से 100 की तैयारी हो जाएगी, 100 में से 90 की भी नहीं, 100 में से 100 की तैयारी हो जाएगी, पक्की बात है। क्या बात करो सर ऐसा? हाँ सर, 100 मार्क्स की तैयारी हो जाएगी, लेकिन इस तरीके से ताकि कोर्स भी कम करना पड़े और साथ में हमारी पूरी प्रिपरेशन भी हो जाए। देखो मैंने एडवांस अकाउंट्स को दो भाग में बांटा है सर। एक वो जो केवल आप मॉड्यूल कर लोगे तो भी आपका काम चल जाएगा, आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है जो टीचर्स वगैरह ने आपको कराए हैं, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और एक वो जिनके अंदर मुझे लगता है आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो आपके टीचर्स ने करवाए हैं वो करने चाहिए। सर क्यों करने चाहिए? क्योंकि ऑब्वियसली उनके अंदर मॉड्यूल में प्रैक्टिस कम है, बहुत कम क्वेश्चंस दे रखे हैं। दूसरी बात, वो पुराने चैप्टर्स है तो उनमें क्वेश्चंस आईसीएआई इधर उधर से उठा के दे देता है। मैंने ऑब्वियसली मॉड्यूल में से करने वाले चैप्टर वही उठाए हैं जो पहली बार जुड़े हैं, या फिर जो इतना ज्यादा मटेरियल आईसीएआई की मॉड्यूल में दे रखा है उसको जरूरत ही नहीं बाहर से देने की।
अकाउंट्स का चैप्टर अब प्रैक्टिकल नहीं रहा, केवल प्रैक्टिकल नहीं रहा, उसमें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आ गए तो वो प्रैक्टिकल कम थ्योरी हो गया। और आईसीएआई का एक रूल है, आईसीएआई एएस के जब क्वेश्चंस देता है, आई और एएस भी भाई कितने सारे, एक दो पाँच दस नहीं, अट्ठाईस सत्ताईस अट्ठाईस एएस हैं, तो इतने सारे एएस हो गए। तो आईसीएआई क्या करता है, जब इतना सारा मटेरियल है ना, तो वो क्या करेगा कि ये क्वेश्चंस हूबहू आज नहीं अगले पाँच अटेम्प्ट तक देख लेना चाहिए, हूबहू क्वेश्चंस मॉड्यूल से उठा के देगा। इसके लिए आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है। तो कौन कौन से चैप्टर्स है जो आपको प्योर मॉड्यूल से करने हैं, मॉड्यूल से करने हैं, उसके अलावा इधर उधर दिमाग नहीं लगाना है। और कौन कौन से चैप्टर्स हैं जो आपको बाहर से भी करने चाहिए। तो सर मॉड्यूल से पहला नाम आता है सर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का। ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आपको मॉड्यूल में से करने हैं। भाई टीचर्स ने कराया बहुत अच्छा है, बहुत सारे क्वेश्चंस कराए, बट उनको समझ लिया बहुत है यार, मत टाइम खराब करो। केवल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड मॉड्यूल के एक ही क्वेश्चन को रट लो, रट लो विथ एग्जांपल्स। जो एग्जांपल्स दे रखे हो मॉड्यूल के, मैं कह रहा हूँ गारंटी है भाई, एक सिंगल क्वेश्चन इवन एमसीक्यू भी आपको अलग से नहीं मिलेगा, पक्की बात है मेरी, ठीक है जी। सर दूसरा चैप्टर कौन सा है जो मॉड्यूल से करना चाहिए? तो सर इसके लिए मैं आपको बोलूँगा consolidate financial statement, consolidate financial statement, इसको मॉड्यूल से कर लो, बहुत है। सर तीसरा चैप्टर बताओ जो मॉड्यूल से कर ही कर लें तो भी हमारा काम चल जाएगा। ब्रांच, सर क्या बात कर रहे हो सच्ची में? हाँ सर, इसको मॉड्यूल से कर लो, गणाई है भाई, उसके अलावा इधर उधर हाथ पैर मारने की जरूरत नहीं है। सर कुछ और भी बताओगे क्या? हाँ सर, शांति से सुनना, ये भी बहुत सिंपल चैप्टर, बट मॉड्यूल से कर लोगे तो काम चल जाएगा। Buy back of shares, buy back of shares, ये चार चीजें आपको मॉड्यूल से करनी है। मॉड्यूल के अलावा एक सिंगल वर्ड अलग से नहीं आने वाला, मान के चलो, चाहे कुछ भी हो जाओ। सर एक चैप्टर और बताता हूँ, उसमें भी सफिशिएंट दे रखा मॉड्यूल में, इंटरनल कंस्ट्रक्शन। तो सर ऐसे कौन से चैप्टर्स हैं जो हमें अलग क्वेश्चंस भी करने चाहिए उसके लिए? तो सर पहला नाम आता है ऑब्वियसली अमालगमेशन। सर क्यों? क्योंकि अमालगमेशन में आपके बहुत लिमिटेड क्वेश्चंस दे रखे हैं और इसको स्कोप बहुत वाइड है, पता नहीं कब से आईसीएआई के पास मटेरियल अवेलेबल है इसका, तो आईसीएआई ये क्वेश्चंस जो देगा वो एक्स्ट्रा अलग से ही देने की कोशिश करेगा। दूसरा चैप्टर है कैश फ्लो स्टेटमेंट एंड तीसरा चैप्टर है इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट, ये तीन चैप्टर के आपको जितने क्वेश्चंस मिल जाएं आपके टीचर्स के कराएँ उतने करने चाहिए। बाकी इस तरीके से आप पढ़ना, और अगर आप रोज अकाउंट्स पढ़ते हो तो आपको पढ़ना कैसे चाहिए, रोज का आप एक एएस का टारगेट रखो कि मैं रोज का एक एएस कंप्लीट करूंगा। अगर आप इस तरीके से भी करते हो तो आपके अगले 45 दिन में पूरे एएस प्लस चैप्टर्स हो जाएंगे। ज़्यादा हड़बड़ी मत करना कि मेरे को आज ही अकाउंट सलटानी है, मैं आज ही अकाउंट्स खत्म कर दूंगा, भाई कुछ नहीं होएगा। रोज का एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड करो तो भी बहुत है, आपका एंड तक जाते जाते आपका चैप्टर कोर्स पूरा हो जाएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है जी। तो ये थोड़ा सा तरीका यूज में लेना, ये सब चीज़ें ऐसा बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ाई से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हम पढ़ाई कैसे करें, ठीक है ना। तो वही हमने आपको बताई है। चलो बाय बाय।